Welcome back to YT Advice इसमें कोई भी डाउट नहीं है कि अगर आप अपने YouTube चैनल की इनकम को भड़ाना चाहते हैं तो आप sponsorship की और जाएए आप अपने चैनल के लिए sponsorship धूड़िए लेकिन इसमें फिर बहुत से doubts आते हैं कि Sponsorships कैसे लें, कौन सी websites से लें क्या ये सब चीजें risk proof हैं, क्या इसमें कोई दिक्कत तो नहीं आएगी कोई fraud के chances, तो ये सब कोई जानने के लिए आप मेरे चैनल की पिछली दो वीडियोस देख सकते हैं और आने वाली दो तिन वीडियोस में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप अपने YouTube चैनल के लिए Sponsorship ले सकते हैं तो अगर आप अपने चैनल के लिए for sure 100% Sponsorship चाहते हैं तो इस वीडियो को प्लीज जरूर देखिएगा नहीं तो ये ना हो कि आप ऐसे ही कैसे कहीं Sponsorship अपलाई कर दें Famebit के उपर और फिर आपको Sponsorship ना मिले और आपके Proposals जो हैं वो reject हो जाएं तो बेटर है कि पहले ही आप सीख लें तो जिन तो दोस्तों के Subscribers 5000 हैं minimum 5000 हैं वो अभी eligible हैं Famebit के उपर आज ही आप Proposals डाल सकते हैं अपनी Sponsorship के लिए लेकिन जिन दोस्तों के Subscriber 5000 से कम हैं वो भी निराश मत हुई है क्योंकि आपके भी तो जल्दी 5000 हो ही जाएंगे तो दुआ यही है कि आपके जल्दी-जल्दी 5000 हो जाएं तब आप Famebit के उपर काम करना और अपने चैनल के लिए पहली Sponsorship लेना यहां पर आपको Sponsorship मिलने वाली है Minimum से Minimum 50 डॉलर की तो Starting Sponsorship 50 डॉलर में छोटी नहीं है बढ़िया है मैंने भी पहली Sponsorship ली है 50 डॉलर की तो वो सब Experience आपके साथ Share करता हो और हम बात करते हैं कि कैसे आपको Famebit के उपर 100% proper तरह से कैसे Sponsorship लेनी है तो उसके लिए सबसे पहले आप Description के अंदर जाएए और यहां Starting में ही Link है Famebit को Sign Up करने का तो सबसे पहले हमें करना है Famebit को Sign Up जब आप Click करेंगे तो आपको Famebit Open होगा यहां पर पहले हम Joining करेंगे तो जिन दोस्तों ने Join कर रखा है अच्छी बात है जैसे ही आप Joining पर Click करेंगे तो यहां पर Creator और Brand दो चीज़े हैं तो आपको as a Creator पर Click करना है और Sign Up करना है जब आप Creator पर Click करेंगे Click करने के बाद यहां आपको दिखाएगा Sign Up with YouTube Sign Up with Twitter और Facebook तो आपको Sign Up with YouTube पर Click करना है तो यह आपका अभी account के बारे में पूछेगा जिस account के साथ आपको Link करना है Fimbit को तो वही Gmail ID आपको Select करनी है जो Gmail ID आपकी Already आपके YouTube चैनल से Link है Click करने के बाद जैसे मैंने यहां पर YT Advice सेलेक्ट किया है तो आप अपना चैनल सेलेक्ट कीजिए तो देखे यहां पर यह आपको Access के लिए पूछेगा तो आपको Allow पे क्लिक करना है अभी मेरे case में मैंने तो Sign Up कर रखा है तो मुझे यहां पर आएगा Error क्योंकि This account is already linked with a Fimbit बट आपके case में आपको दिखाएगा कि आपका account जो है वो Link हो चुका है तो मैं Log In पे क्लिक करता हूँ I hope कि आप सभी का अभी Log In हो चुका है तो अभी हम Fimbit के अंदर Sign In या Sign Up कर चुके है अब हम बात करते हैं किस तरह से आपको Properly काम करना है Fimbit के उपर तो जैसे ही आप Fimbit के अंदर Sign Up कर लेंगे तो आपको दिखेगा आपका Dashboard अभी मेरे Case में देखिए One Completed मतलब कि मैंने एक Sponsorship Complete कर ली है वो थी 50 डॉलर की तो मुझे मिले हैं 50 डॉलर अभी ये 50 डॉलर मेरे Fimbit के अंदर ही है मैं इनको कभी भी अपने Account के अंदर Wire Transfer कर सकता हूँ जैसे की आप अपने AdSense के Case में करते हैं तो सेम चीज वही होती है इसमें आप देखिए यहाँ पर Second Option आपको दिखा रहा है Sponsorships का ये Main चीज है जिसके उपर आपको जाना है Sponsorships मैं आपको एक बड़ी Interesting चीज दिखाता हूँ यहाँ पर जब आप नीचे जाएंगे तो ये देखिए ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि लोग सोचेंगे की पता नहीं Famebit कैसा है बढ़िया है या इसके उपर काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो आप देखिए यहाँ पर आपको दिखेगा Samsung Company एक बहुत अच्छा ब्रेंड है Samsung वो भी यहाँ पर sponsorship दे रहा है बर अभी वो sponsorship है UK और US वाले लोगों के लिए ये जो particular Samsung की sponsorship है आप इसकी amount देख सकते है 2.5K से लेकर 5K dollars अगर आप 30,000 डॉलर मतलब एक वीडियो आपको publish करनी है Samsung के लिए और Samsung उसके लिए आपको देगा minimum 5,000 dollars जो कि इंडिया के हिसाब से बन जाएंगे लाख से भी उपर एक लाख की एक वीडियो हो सकती है अगर आपका channel बहुत अच्छा बन चुका है तो channel अच्छा बनाने के लिए मैंने आपको बहुत चीज़े बताई है कि कैसे आपको अपने channel के अंदर अच्छी engagement लेकर आनी है और अच्छे views लेने है तो यह देखिए तो यही है कि आप Samsung तक कंपनियों की भी यहाँ पर sponsorships apply कर सकते हैं लेकिन मैं आपको आपके proper तकी आप अच्छे से sponsorship ले पाएं उसके लिए मैं आपको एक suggestion दूँगा कि famebit के उपर minimum sponsorship होती है 50 डॉलर की तो आप कोई भी sponsorship लेना चाहें पहली sponsorship प्लीज 50 डॉलर की ही apply कीजिएगा अभी यहाँ पर क्या करना है आपको सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको channel दिख रहा है channel में आपको select करना है YouTube क्योंकि आप चाहते हैं अपने YouTube के लिए sponsorship अगर आप चाहते हैं sponsorship Facebook के लिए तो यहाँ पर Facebook select कीजिए या Twitter या Tumblr जो भी आपको ठीक लगे तो मैंने क्लिक किया है YouTube के ऊपर अब second thing आती है लोग कहते हैं कि वो किस category के लिए क्या उनका channel art का है तो क्या उनको sponsorship मिलेगी अगर आपका channel art का है तो यहाँ पर हो सकता है कोई Caesar की company sponsorship दे दे कोई papers की company या बहुत सी companies हैं कोई battery, कोई sunglasses बहुत सी चीज़े हैं तो यहाँ पर देखे beauty के लिए भी है fashion के लिए भी है gaming के लिए health के लिए others में सब कुछ ही आ जाएगा pets के लिए और tech के लिए अब जिनके technical channels है जिनके apps के app reviews के channel है उनके लिए ये है और जिनके technical channels है जिनको technical जो product reviews करते हैं उनके लिए ये है तो जैसे मैंने tech के ऊपर click किया तो ये देखे यहाँ पर आपको बहुत सी sponsorship दिख रही है तो यहाँ पर आपको देखनी है अपने लिए सही sponsorship तो अब मेरा suggestion ये है कि आपका channel जिस किसी भी चीज़ के साथ related है आपको उसी product के लिए ही या उसी तरह के software के लिए ही sponsorship apply करनी है ताकि for sure आपको sponsorship मिल जाए ये नहों कि आपका channel हो beauty के लिए और आप sponsorship apply कर रहे हैं हो किसी USB के लिए तो obvious है कि वो आपका जो proposal है वो accept नहीं होगा तो सबसे पहले आपको यहाँ पर कोई भी sponsorship अपने लिए ढूंडनी है मान लीजिए मैंने ये एक sponsorship है वीडियो promotion चाहिए इनको YouTube की Android lock screen removal के लिए Android lock screen removal के लिए यहाँ पर आपको पहले details के अंदर जाना है और देखना है कि कौन सी company है ये wondershare company का है और ये पूछ क्या रहे है आपसे कि वो चाहते हैं कि आप उनके लिए एक वीडियो बनाओ और उसके लिए आप पहले अपने devices की list चेक कर लो कि आपके पास जो device है वो ये lock screen removal accept करेगा और ये दे सकते हैं आपको 100 डॉलर से 200 डॉलर तक लेकिन आपको 100 डॉलर से 200 नहीं अपलाई करने आपको 50 डॉलर लिखकर ही proposal send करना है ठीक है तो आपको पहले अच्छे से उनका proposal पढ़ना है कि उन्होंने क्या कहा अब पता चल गया कि वो कह रहे हैं कि उनको एक video चाहिए उनके इस particular lock screen removal के software के लिए तो आप उनकी site के उपर जाके check भी कर सकते हैं software के बारे में तो देखे यहाँ पर लिखा है send proposal इसके just उपर है उस company की rating तो यहाँ पर उस company की rating 5 star है मतलब कि यह company कोई fraud नहीं है और आपको यह कोई भी दोका नहीं देगी आपको पका sponsorship अगर मिलती है तो पैसे ज़रूर मिल जाएंगे तो यहाँ पर आपको जाना है send proposal के उपर send proposal में अपनी fees अगर तो आप 20 लिखने लगेंगे तो वो कहेगा कि आपको minimum तो minimum 50 डॉलर लिखने है तो मेरा suggestion है कि starting में आप only 50 डॉलर लिखिए क्योंकि at least वो company आपका proposal देखे तो अगर आपने 500 लिख दिया तो अगर आपके subscriber है 5000 या 10 अजार और आपने लिख दिये 500 रॉपई कि हमें 500 डॉलर की करनी है तो हो सकते है कि वो आपका proposal अच्छा हो उसको check ही ना करें तो best है कि आप 50 लिखो 50 लिखने के बाद delivery date आप जितनी जल्दी बना सकते हैं एक हफ़ते बाद की लगा दीजिए दो तिन दिन बाद की तो यहाँ पर जैसे आज 30 है तो मैं April की 5 लिखता हूँ 5 April को मैं दे दूँगा अब यहाँ पर आपको लिखना है proposal अब proposal मैंने क्या लिखा था और किस तरह से लिखना है यह exactly मैं आपको अगली वीडियो में बता दूँगा क्योंकि इससे नहीं तो यह वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी लेकिन आप इतने smart enough है कि आपको किसी company को proposal क्या लिखना है देखिए अगर आपको नहीं पता तो इतना suggestion दे देता हूँ कि आप एक brand है YouTube में एक channel है और यह भी एक brand है तो यह brand आपसे एक अच्छा proposal चाहेगा कि आप किस तरह से आप इनके company को इनके brand को फाइदा दे सकते हैं और इसके अंदर मैं पूरा describe करूँगा और मेरा channel यह है मेरे channel के अंदर minimum इतने views आते हैं मेरे channel के बारे में जो भी आप बताना चाहें तो यह चीज़ें आप proposal में बता कर send proposal कर दीजिए अब फिर आपको हो सकता है एक दिन में दो दिन में वैसे यह company 5 star की जो sponsorship है वो जब आपको मिल जाएगी तो messages के अंदर आपको message आजाएगा आपको email भी आजाएगी आपके email id के ऊपर की आपको एक message आया है famebit की और से तो देखे यहाँ पर मेरी Filmora से जैसे बात होती थी और यहाँ पर देखे 33 messages तो ऐसे ही आपकी communication जो है वो famebit के अंदर messages के साथ होगी अपनी company के साथ देखे उस company ने मुझे already कहा है कि they will wait I will wait for a new video of Camtasia versus Filmora तो यह भी एक next sponsorship है जो की हम करेंगे बाद में मुझे मैं करूंगा यह और फिर इसके अंदर देखिए मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि आपको पैसे जो है famebit के कैसे मिलने वाले हैं जैसे ही आपने मैं आपको पूरा procedure बता देता हूँ जब आप कोई भी sponsorship apply करते हैं तो यहाँ पर आपको sponsorship apply करने के बाद दूसरी तरफ से accept करेंगे वो आपकी जब sponsorship accept हो जाएगी आपका proposal accept हो जाएगा तो second step क्या होगा वो company आपको hire करेगी और आपको fund करेगी आपको पैसे देगी मलब वो पैसे आपको नहीं वो पैसे famebit को दे देगी तो यह एक अच्छा और secure way हो जाता है क्योंकि इसमें आपके साथ कोई fraud नहीं होगा जो भी आप जितना पैसा आपको मिलने वाला है वो company उतना पैसा पहले ही famebit को दे देगी अब उसके बाद जब आपके यहाँ पर लिखा आ जाए कि funded कि आपको fund मिल गया है तो आपको काम करना है वीडियो बनानी है और उनको reply करना है यहीं आपको messages में जाकर यहाँ पर लिखाओगा send content तो आपको reply करना है फिर उसके बाद वो आपका approval जो है उसको accept कर लेंगे अगर उन्हें accept कर लिया कि आपका project सही है done है उन्हें approve कर दिया तो उनके approve करते ही आपको अपनी वीडियो को अपने channel के अंदर publish कर देना है और उसके बाद जैसे ही आपका approve हो गया दूसरी company की और से तो famebit आपको आपके 50 dollar आपको दे देगा जैसे मेरे यहाँ पर मुझे दिखा दिया है कि 50 dollar अब यह 50 dollar मेरे account में नहीं आए क्योंकि अभी मुझे इसके अंदर अपनी bank की details भरनी पड़ेंगी फिर मेरे account में आ जाएंगे तो यह एक procedure होता है जिसके साथ आपको sponsorship मिलती है अब इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको कितने charges होंगे जबकि आप कुछ भी transfer करने लगेंगे अपने पैसों को अपने bank account में तो यह देखिए यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि यह आपको pay कर सकते है available payment option यह आपको direct deposit कर देंगे यह आपको paypal भी कर सकते है अगर आपका paypal का account है और उसके अलावा आपको check भी दे सकते है और wire transfer wire transfer सेम चीज है जैसे आप अपने adsense के लिए करते हैं इसके अंदर भी इनका minimum payout 100 dollars है लेकिन 15 dollar यह transaction fees लेंगे मतलब कि अगर आपके 1000 dollar बन चुके हैं और आप transfer करते हैं तो आपको वो 985 transfer करेंगे और एक चीज हो और है famebit आपसे 10% लेता है commission तो मतलब अगर आपको sponsorship मिली है 50 dollar की तो वो आपको देगा 45 अगर आपको sponsorship मिली है 100 dollars की तो वो आपको देगा 90 dollars तो यह भी famebit के अंदर होता है तो I hope कि आपको अभी properly पता चल गया होगा कि कैसे आपको sponsorship apply करनी है famebit के साथ फिर भी अगर कोई भी doubt आता है तो आप comment boxes में लिखिए नजरूर कोशिश करूँगा उनको सही तरह से आपको reply करने की अगर जितनी जल्दी हो पाया मैं reply करूँगा और next video में हम सीखेंगे कि exactly अच्छी तरह से आपको proposal कैसे लिखना है अपने sponsorship के लिए तो एक नई वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे तब तक के लिए खुश रहें और ये दोनों वीडियो को देख लीजिए अपने चैनल को अच्छे से ग्रो करते रहें सरकल पे क्लिक कीजिए और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए तो एक नई वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं तब तक के लिए अपने चैनल को ग्रो कीजिए और खुश रहें बाई बाई